एक साधू नदी के घाट के किनारे अपना डेर डाले हुए था वहाँ मैं धुनी रमा कर दिन भर बैठा रहता और बीच बीच में उची आवाज में चिलाता जो चाहोगे सो पाओगे उस रास्ते से गुजरने वाले लोग उसे पागल समस्ते थे वे उसकी बाते सुनकर अंसुना कर देते और जो सुनते वे उस पर हस्ते थे एक दिन एक बेरुजगार युवग उस रास्ते से गुजर रहा था साधू के चिलानी की आवाज उसके कानों में भी पड़ी जो चाहोगे सो पाओगे ये वाकि सुनकर वे युवग साधू के पास आया और उससे पूछने लगा बाबा आप बहुत देर से जो चाहोगे सो पाओगे चिला रहे हो क्या आप सच में मुझे वो दे सकते हो जो मैं पाना चाहता हूँ साधू बोला हाँ बेटा लेकिन पहले तुम मुझे ये तो बताओ कि तुम पाना क्या चाहते हो बाबा मैं चाहता हूँ कि मैं एक दिन हीरो का बहुत बड़ा ब्यापारी बनू क्या आप मेरी ये एक्छा पूरी कर सकते हो युवग बोला बिल्कुल बेटा मैं तुम्हें एक हीरा और एक मोती देता हूँ उससे तुम जितने चाहो हीरे मोती बना लेना साधू बोला साधू की बात सुनकर युवग की आँखों में आसा की जोती चमक उड़ी फिर साधू ने उसे अपने दोनों हथेलियां आगे बढ़ाने को कहा युवग ने अपनी हथेलियां साधू के सामने रग दी साधू ने पहले उसकी एक हथेली पर अपना हाथ रखा और बोला बेटा ये इस दुनिया का सबसे अनमोल हीरा है इसे समय कहते हैं इसे जोर से अपनी मुठी में जकर लो इसके द्वारा तुम जितने चाहो उतने हीरे बना सकते हो इसे कभी अपने हाथ से निकलने मत देना फिर साधू ने अपना दूसरा हाथ युवग की दूसरी हथेलिपर रख कर कहा बेटा ये दुनिया का सबसे कीमती मोती है इसे धैर कहते हैं जब किसी कारे में समय लगाने के बाद भी तुम्हें मन चाहे परणाम प्राप्त ना हो तो इस धैर नामक मोती को धारण कर लेना यदि यह मोती तुम्हारे पास है तो तुम दुनिया में जो चाहो वो हांसिल कर सकते हो युवक ने ध्यान से साधू की बात सुनी और उन्हें धन्यवाद कर वहां से चल पड़ा उसे सफलता प्राप्ती के दो गुरु मंत्र मिल गए थे उसने निश्चे किया कि वह कभी अपना समय वेर्थ नहीं गवाएगा और सदा धैर से काम लेगा कुछ समय बाद उसने हीरे के एक बड़े व्यापारी के यहां काम करना प्राड़म भी किया कुछ बरसों तक वह दिल लगा कर व्यापसाय का हर गून सीखता रहा और एक दिन अपनी महनत और लगन से अपना सपना साकार करते हुए हीरे का बहुत बड़ा व्यापारी बना तो दोस्तों इस कहानी से हम सीख सकते हैं कि लक्ष प्राप्ती के लिए सदा समय और धैर नाम के हीरे मोती अपने साथ रखे अपना समय कभी वेर्थ ना जाने दे और कठीन समय में धैर का दामन ना छोड़े सफलता अबश्य प्राप्त होगी और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में